दरवाजे खुल चुके हैं, यहाँ पे कोई एस्टैब्लिश्ड इंडिविजुअल की एंट्री हो। दोस्तों Brightcom ग्रुप के बारे में काफ़ी सारे नेगेटिव न्यूज़ अभी आ रहे हैं, करेक्ट? और काफ़ी सारी media इसके पीछे हाथ धो के पड़ी है। On the basis of what? On the basis of the allegations of scam. Intimated the company that the audit would be necessary. Investor का दर्द क्या है Brightcom में इन्वेस्ट करने के बाद, क्या हो रहा है शेयर में, उसका फ्यूचर क्या है, उसका पास्ट क्या था, ये सारी चीज़ें जो मैं स्टडी किया हूँ उसका मैं एनालिसिस, उसका थोड़ा सा डिटेल मैं आपको प्रेजेंट करने वाला हूँ। मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहा इस वीडियो में। उस शेयर को एग्जाम्पल लेके मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताने वाला हूँ जिसका इम्पैक्ट हमारे इंडियन स्टॉक मार्केट पे फ्यूचर में कैसे पड़ सकता है और इसका जो रिलेशन है वो इंटरनेशनली कैसे है। How to navigate yourself through this really big jungle of financial insecurity. ये लॉज, रूल्स, रेगुलेशंस कितना बड़ा रोल प्ले करेंगे फ्यूचर में, specially in relation to companies like Brightcom, जो बड़ी कंपनीज नहीं है, जो गूगल जैसी बड़ी कंपनी नहीं है, kind of small scale to medium scale companies है वो, तो वो किस हद तक सही है या किस हद तक गलत है, इसके ऊपर हम आज डिस्कस करेंगे।
तो ये जो एलिगेशंस है SEBI के, वो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये सारे गलत है, ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, इसमें बहुत सारी चीज़ें सही है। और वो क्या सही चीज़ें हैं? वेल, वो Suresh Reddy जी ने जो अपने शेयर्स बेचे, एक जब वो शेयर ऑलमोस्ट सौ रुपये के लेवल पे गया था, उन्होंने उस वक्त उसको काफ़ी एक हैवी सेलिंग की थी, अपना स्टेक उन्होंने बहुत कम कर दिया था। और इससे पहले कि सारे ये जो investors है उसको नोटिस करे, उन्होंने किया क्या, उन्होंने L L, L L P में पार्टनरशिप करके एक पार्टनर बन के फिर से उसकी होल्डिंग बढ़ा दी। यानी वो प्रमोटर थे शेयर के, वो प्रमोटर होने के बावजूद उन्होंने अपनी होल्डिंग कम की, बेच दिए शेयर एकदम पीक लेवल पे, और वो फिर से as an L L P, L L P promoter के जैसे इन you know partner बन के उसमें वो फिर से उसमें जुड़ गए। ये सारा जो प्रूफ है वो दिख रहा है, वो सारा अटैच किया गया है, ठीक है। लेकिन इसका ये जो स्कैम है, इसको बताया जा रहा है उतने लेवल का ये स्कैम है कि नहीं, ये हमको डिसाइड करना है, ठीक है। क्योंकि काफ़ी सारी बातें बताई जा रही है, इसको एक तरह से they have been blowing it out of proportion. और media कैसे काम करती है आपको तो पता ही है। और आजकल कैसा है कि न्यूज़ बेस्ड बाइंग होती है, न्यूज़ बेस्ड सेलिंग होती है। तो ये जो न्यूज़ होता है इसको किस हद तक हम बिलीव करें, किस हद तक हम ट्रस्ट करें। मैं तो बिल्कुल नहीं बिलीव करता न्यूज़ को। मैंने अगर कोई न्यूज़ देखा या कोई भी मैंने ऐसा रिसर्च देखा, आ, कोई भी एलिगेशन देखा, तो मैं उसको इंस्टेंटली बिलीव नहीं करता हूँ। मैं पहले उसको रिसर्च करता हूँ, सब सारे फैक्ट्स वेरीफाई करता हूँ और इसमें मुझे लगभग सात आठ दिन चले जाते हैं। ये इंस्टेंट नहीं होता है, लेकिन अभी हो क्या रहा है, काफ़ी सारे नए investors हैं, they don't know how these things work, they don't know the history of the Indian stock market. India के स्टॉक मार्केट में क्या-क्या ऐसी चीज़ें हुई है, कितनी बड़ी-बड़ी कंपनीज थी, उनके साथ क्या हुआ, ऐसी कंपनीज थी जिनको डायमंड बोला जाता था, ऐसी कंपनीज थी जिसके पीछे बड़े-बड़े फैमिलीज़ थे, रिलायंस, बिरलास, बहुत सारे ऐसे बड़े-बड़े फैमिलीज़ थे, उनके कंपनीज है, उनके ऊपर SEBI ने क्या-क्या एलिगेशंस डाले थे, फिर वो लोग उस एलिगेशन में कैसे बाहर आए, उसमें से ऐसे कितने बार हुआ, आप जाके देखिए। For example go in the history of Reliance, आपको पता चलेगा कि कैसे वो लोग इसके साथ डील करते हैं। ऐसी ऐसी भी चीज़ें हैं बाकी की कंपनीज़ के साथ, मैं सिर्फ रिलायंस की बात नहीं कर रहा हूँ, बाकी सारे कंपनीज़ के बारे में जिसके बारे में आपको कुछ पता भी नहीं चलेगा। लेकिन पता किसके बारे में चलेगा? पता आपको दस में से एक या दो कंपनीज़ के बारे में चलेगा। मैं ये as a form of freedom of speech आपको बता रहा हूँ। तो एनीवेज मैं अभी Brightcom के ऊपर आता हूँ। तो दोस्तों अब मैं आपको लेके चलता हूँ SEBI के ओरिजिनल ऑर्डर पे जो उन्होंने brightcom group पे डाला था। तो सबसे पहला जो ऑर्डर या सबसे पहला लेटर जो SEBI ने उनको भेजा था फॉरेंसिक ऑडिट का, उसमें उन्होंने क्या बताया था रीज़न फॉरेंसिक ऑडिट की रिक्वायरमेंट का, जो Suresh Reddy ने investors को नहीं बताया। तो उसमें सबसे पहला पॉइंट आप कह सकते हो ये है कि SEBI को ये शक है कि Brightcom group के जो इम्पेयरमेंट लॉसेस है वो Brightcom group ने डिले किए, यानी इम्पेयरमेंट लॉसेस उन्होंने अपने बुक्स में इसको उस साल के जो लॉसेस थे उसको नेक्स्ट ईयर में डाले या उसके उसके नेक्स्ट ईयर जो साल में हुए थे वो साल में उन्होंने नहीं डाले। ठीक है, ये उनका पहला पॉइंट था। सेकेंड पॉइंट ये था तो इम्पेयरमेंट लॉसेस को उन्होंने कम दिखाया जिससे कि उनकी बैलेंस शीट इन्फ्लेटेड या ब्लोटेड लगी, ऐसे दिखा कि उन कंपनी को प्रॉफिट्स ज़्यादा हो रहे हैं। ओके, तो ये ये चीज़ SEBI ने अब पहले पॉइंट में बताया। अभी इसका सारा जस्टिफिकेशन मैं आपको बताता हूँ कि इसको कैसे काउंटर किया जा सकता है। सेकेंड पॉइंट ये है कि SEBI ने बताया कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट के जो एक्सपेंसेस है वो Brightcom ग्रुप ने उसको एज एसेट्स बताया, जिससे कि उनके जो एसेट्स है उसको इन्फ्लेट किया गया। तो एक तरह से SEBI कह रही है कि ये लोग ने एक्सपेंसेस जो खर्चा होता है उसको एज एसेट्स दिखाया। एसेट यानी जो भी हमारी अभी समझो घर है उसको एक एसेट कहा जाता है जिसको बेच के तुम पैसे ले सकते हो। लेकिन उन्होंने Brightcom ग्रुप ने क्या किया, जो उन्होंने खर्चे किए, the things which should be taken as खर्चा, उन्होंने उसको एसेट बताया। इससे उनके एसेट का का जो लेवल है उसको ज़्यादा दिखने लगा और इससे क्या हुआ कि बैलेंस शीट में ऐसे दिखने लगा कि कंपनी बहुत कैश रिच है, ज़्यादा एसेट्स है ना, और प्रॉफिट वॉफिट में भी थोड़ा मतलब अच्छा फ़ायदा होने लगा। तो ये ये पॉइंट का भी मैं आपको एक जस्टिफिकेशन देने वाला हूँ। तो अभी तीसरा पॉइंट आता है कि SEBI को एक डाउट था कि यहाँ पे आ, कुछ प्राइस मैनिपुलेशन हो सकती है, ये सारी। अब ये जो प्राइस मैनिपुलेशन या जो फ्रॉड है ये मोस्टली ये सही थी, ओके। लेकिन मैं अभी पॉइंट कर रहा हूँ पहले दो पॉइंट के। फर्स्ट पॉइंट क्या था SEBI का कि ये जो इम्पेयरमेंट लॉसेज है आ, ये कंपनी ने डिले किए बताने। अभी ये समझने के लिए पहले आपको समझना होगा कि इम्पेयर्ड एसेट्स क्या होते हैं, इम्पेयरमेंट एसेट्स क्या होते हैं। तो इम्पेयर्ड एसेट्स वो एसेट्स होते हैं जिनकी मार्केट वैल्यू उनके ऑन पेपर वैल्यू से कम होती है। फॉर एग्जाम्पल अभी एक घर है, अभी वो घर की मार्केट वैल्यू है एक करोड़ रुपए, लेकिन पेपर पे दिखाया जाता है कि एक करोड़ बीस लाख है, तो यहाँ पे बीस लाख रुपए ये एक इम्पेयर्ड लॉस है, ठीक है। तो ये इम्पेयरमेंट लॉस जो है ये लॉस कंपनी ने उस साल नहीं दिखाया, उन्होंने उसको खींचा, यानी दूस, दूसरे तीसरे साल उन्होंने उसको एडजस्ट किया कहीं पे वैसे। तो ये बोल रही है SEBI. तो इसका जवाब मैं अभी आपको दूंगा और इसका जवाब ये है कि Brightcom ग्रुप को अपने बिजनेस के बारे में ज़्यादा पता है, ठीक है, जो बिजनेस वो करती है। अभी जो टेक्नोलॉजी कंपनीज होती है उनके जो products होते हैं वो products के ऊपर या वो सर्विसेज के ऊपर आप ऐसे you know accurately बोल नहीं सकते हो कि ये इम्पेयरमेंट लॉस क्या है, कितना, वैसे एग्जैक्टली एक्यूरेटली आप बोल नहीं सकते हो। और सेकंड ये बात है कि जो जीडीपीआर है, ग्लोबल डेटा प्रोटेक्शन रेगुलेशन, उसके काफ़ी सारे you know एक स्ट्रिक्ट मेजर्स इन प्लेस है जिससे कि फॉरेन डेटा जो होती है वो आप you know easily transfer नहीं कर सकते या उसको बता नहीं सकते। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं।
अब ये क्या है, इसमें आपको थोड़ा सा घुसना पड़ेगा क्योंकि ये वही चीज़ है जो एक हथियार साबित हो सकती है फ्यूचर में ऐसी कंपनीज को डिस्ट्रॉय करने के लिए, या आप कह सकते हो रीमॉडल करने के लिए, रीस्ट्रक्चर करने के लिए। तो अब वो क्या है, कैसा है, वो मैं आपको आगे थोड़ी देर में समझाऊंगा। बेसिकली ये यूरोप के लॉज है, रूल्स एंड रेगुलेशन है, और ये स्पेसिफिकली जो लॉ है या रूल है ये अडॉप्ट किया गया था 2018 में। ये बहुत ही एक स्ट्रिक्ट रूल है, लॉ है, रेगुलेशन है यूरोप में। यानी जो इंडियन कंपनीज यूरोप में बिजनेस करती है, यानी उनके जो प्रॉफिट्स यूरोप में होते हैं वो इंडियन कंपनीज को ये अप्लाई होता है। It is related to data protection of European entities, European citizens, European businesses, जो भी यूरोप से रिलेटेड है उसकी डेटा शेयर करने के मामले में ये एक प्रोटेक्टिव लॉ, क्लाइंट्स है, कस्टमर्स है या जो भी सब्सिडरीज है उनकी जो इंफॉर्मेशन हैवी लॉ है, इसमें फ़ाइन बहुत ज़्यादा है। यूरोप में अगर उनके लॉज एंड रेगुलेशंस फॉलो नहीं किए तो उन पे बहुत बड़े-बड़े फ़ाइन बैठते हैं। तो आगे यहाँ पे पूरा डिटेल में समझाते हैं कि the company represented to SEBI and said that it was unnecessary because several internet companies had to take such, uh, charges globally owing to GDPR norms. मतलब वो बता रहे हैं कि ऐसे काफ़ी सारे इंटरनेट कंपनीज है जो यूरोप में ऑपरेट करते हैं और उन्हों, उनको ये चार्जेस लगे हैं due to, uh, glo- global GDPR norms. However, SEBI on the 25th of February, Friday, in- intimated the company that the audit would be necessary.
Accordingly we are notifying the exchanges. अभी ये, ये जो प्रॉब्लम है ना, ये एक इंटरनेशनल इश्यू है, क्योंकि यूरोप और इंडिया इनके, uh, जो लॉज रूल्स रेगुलेशंस है, uh, उन, उनके वजह से ना क्या हो रहा है ना, ये जो कंपनीज ये पिट जाएंगे, Brightcom जैसी कंपनी पिट जाएगी। Since September 2021, company has extensively cooperated with SEBI and the auditor in this regard by supplying volumes of data such as below. मतलब वो बता रहे हैं कि हम सितंबर 2021 से भले उन्होंने वो, अ, डिस्क्लोज नहीं किया, लेकिन वो वॉल्यूम्स ऑफ डेटा, मतलब इतना भर भर के डेटा उन्होंने सप्लाई किया SEBI को, trial balances, ledger accounts, bank books of the company, detailed breakup of the impaired assets by subsidiary, impact of GDPR law by product regarding the impairment etcetera. यानी ये सारा उन्होंने SEBI को सप्लाई किया इंफॉर्मेशन। तो यहाँ पे आगे वो बताते हैं कि the company is audited by EY for 40% of its revenues and nearly 70% of all our revenues come from Israel and the US, uh, two of the most regulated countries in the world. तो the company is extending, uh, its cooperation in this regard to the regulator and auditor. तो ये वो बता रहे हैं कि उनका मेन बिजनेस लाइक फॉरेन से है 70 टक-, टक्का, तो ऐसे सब वो पूरा अपना वो सफाई दे रहे हैं।
दोस्तों अभी फ़िलहाल media में अपने, अ, मोस्टली ये प्रेफरेंशियल शेयर अलॉटमेंट का इश्यू दिखाया जा रहा है, जो एक तरह से स्कैम के जैसे इसको पेश किया जा रहा है। I am not denying that, लेकिन मुझे कहीं ना कहीं लगा कि हमको इसके जड़ तक जाना चाहिए। लेकिन मैंने जैसे आपको समझाया कि ऑडिट में यानी, अ, यो-, यूरोप के जो रूल्स है वो बहुत स्ट्रिक्ट हो गए हैं। तो आपको, आपको एक एग्जांपल दे देता हूँ मैं। तो ये यहाँ पे जब से ये GDPR आ गया है 2018 से, तो 2021 तक, अ, कितना बड़ा इन्होंने फ़ाइन, अ, कलेक्ट किया है, 332 million dollars as of, uh, January 2021। In 2019, uh, Google had been fined 55 million dollars by the French regulator for not disclosing properly, uh, to their users about the collection of data for personalised advertisements. अभी ये एक फैसेट हो गया, ये एक एरिया हो गया इसको एनफोर्स करने का। अभी अलग-अलग मल्टीपल लेवल्स होंगे इस लॉ के, तो उस हिसाब से अभी फिर, अ, अक्टूबर 2020 H&M को फाइन किया गया था for close to four, forty one million dollars. अभी 41 मिलियन डॉलर्स कहाँ पे है, और ये जो
इंडिया में आठ लाख रुपए, चालीस लाख रुपए, ये कहाँ पे, तो ये बहुत ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तो ये सारी चीज़ों के वजह से ना अभी ये जो छोटी कंपनीज़ है Brightcom जैसी, ये फ्यूचर में अगर उनका you know ऐसे बाकी के कंपनीज़ के बिजनेसेस यूरोप में हो या बाकी के नेशंस में भी हो, क्योंकि ये ग्लोबल लॉ बनते जा रहा है, ये जीडीपीआर ग्लोबली अडॉप्ट होते जा रहा है, तो इसमें ना अपनी जो इंडियन कंपनीज का बिजनेस उस उस जगह पर होगा, यानी फॉरेन कंट्रीज़ में जहाँ पर होगा, यहाँ जहाँ पर ये लॉ एनफोर्स्ड होए, तो वहाँ पे ऐसे प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, क्योंकि कल को SEBI या कोई भी रेगुलेटरी बॉडी जिसको अथॉरिटी है वो बोल सकती है कि आपके ये हमको चाहिए, डॉक्यूमेंट चाहिए, and if the company fails to disclose that to the regulatory body, तो फाइनली पब्लिक पब्लिक को ऐसे लगेगा कि अरे कंपनी में कुछ बड़ा इश्यू है, झोल है। So without knowing the facts the people make the perception that the company has done something really bad. कभी कभी क्या होता है, हम ये सारी न्यूज़ uh, और ये ओवरडोज ऑफ इंफॉर्मेशन इसमें ना कहीं ना कहीं हम लोग खो जाते हैं, तो हमको जो मेन एक रास्ता होता है वो उससे हम भटक जाते हैं। तो कहीं ना कहीं मैं कोशिश कर रहा हूँ कि वो एक वो जो रास्ता है जहाँ पे हम वो we can arrive at the truth, तो वहाँ पे मैं आपको लेके जाने की कोशिश कर रहा हूँ इस वीडियो के द्वारा। कौन क्या बोल रहा है, कौन सही बोल रहा है, कौन गलत बोल रहा है, ये ये चीज़ों को हम खुद एनालाइज करके you know एक डिसीजन ले सकते हैं ऐसे अगर। तो ये मेरा मेन इंटेंशन था वीडियो का, क्योंकि मैं गारंटी बोल सकता हूँ कि you know news को बिलीव करके कभी भी डिसीजन नहीं लेना चाहिए। तो इस इसका बड़ा एग्जाम्पल है this Brightcom share, क्योंकि न्यूज़ बेस्ड डिसीजन लोग लेते गए, लेकिन अल्टीमेटली क्या हुआ कि वो लाल सिग्नल लग गया, और लाल सिग्नल लगाने वाला कौन था? Indian regulatory body. और ये इश्यू क्या है? It is a international issue. अब जब तक ये इंटरनेशनल इश्यू पे कोई क्लैरिटी नहीं आती है तो तब तक हम कुछ बोल ही नहीं सकते। अभी ये सिर्फ Brightcom की बात नहीं हो रही है, ये बाकी के जो स्मॉल स्केल और मीडियम स्केल कंपनीज है उनमें क्या हाल हो सकता है फ्यूचर में because of these these rules and regulations which suddenly popped out in 2018। तो अब गूगल और एच एन एम को नहीं छोड़ा तो बाकी के कंपनीज का क्या हाल हो सकता है आप सोचिए। और गूगल और एच एन एम ये कंपनीज छोटी मोटी कंपनीज नहीं है, इनका टर्नओवर साल का इतना ज़्यादा होता है कि ऐसे Brightcom जैसे सौ कंपनीज वो लोग बना सकते हैं। तो ऐस, ऐस, ऐसी बातें हैं, तो उनको वो फाइन्स का ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ा। हालांकि वो उनका वो अलग अलग लेवल्स होता है फ़ाइन का, पेमेंट का, एनुअल रेवेन्यू का कुछ परसेंटेज देना पड़ता है अगर ये जी डी पी आर का लॉ उनसे फॉलो नहीं हुआ तो बहुत स्ट्रिक्ट हो गया है। And that's the reason why uh, I feel uh, uh, very worried about uh, such small and medium scale companies uh, in future uh, जिनके बिजनेसेस बाहर है।
तो ये पॉइंट हो गया। अभी सेकंड है रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे एक्सपेंसेस जो थे वो कंपनी ने कैपिटल कैपिटलाइज किया, मतलब उसको एसेट्स में दिखाया आर एन डी एक्सपेंसेस को। तो इसका जवाब ये है कि देखो जो टेक्नोलॉजी कंपनीज है वो मेन उनका जो इन्वेस्टमेंट है वो कहाँ पे करती है। टेक्नोलॉजी कंपनीज मेन इन्वेस्टमेंट करती है रिसर्च एंड डेवलपमेंट में, सेलिंग सेल्स एंड मार्केटिंग में, एस एन पी, और थर्डली लोगों पे। लोग मतलब कौन? सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स। तो basically R N D, S N P और सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स और जो काम करते हैं लोग वो उनके मेन एसेट होते हैं, ठीक है। वो क्योंकि वो लोग तो कोई ऐसे मैगी वैगी तो नहीं बनाते, कोई प्रोडक्ट वोडक्ट नहीं बना, वो लोग के प्रोडक्ट्स आपको पता है नॉन टेंजिबल है, तो करने वाले कौन है? ये आर एन डी, ये इससे ही इसके थ्रू ही फ्यूचर में प्रॉफिट आते हैं, इसके थ्रू ही जो जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स है, जो टैलेंट है, जो स्किल है, उससे ही तो you know profit आते हैं फ्यूचर में। तो उनका इन्वेस्टमेंट वो है। तो Brightcom group ने क्या किया, ये जो एक्सपेंसेस है उसको एसेट्स बताए, तो ये एक चीज़ है, ठीक है। तो लेकिन इसमें आप समझ रहे हो उनकी थिंकिंग क्या थी। तो मैं मैं बस जस्ट आपको बता रहा हूँ कि किस हिसाब से उन्होंने बताया। तो you can not like put companies like Brightcom group in the category of conventional companies, ये मैं बताना चाह रहा हूँ, uh, क्योंकि इनके जो products है, सर्विसेज है, वो नॉन टेंजिबल है। और अभी क्या products & सर्विसेज है उनके products & सर्विसेज ये है जैसे कॉपीराइट, ट्रेडमार्क लॉज, म्यूज़िक का, पब्लिशिंग का, ये सब मतलब अलग अलग चीज़ें हैं। अभी वो AI में भी, तो ये सारी चीज़ें ना बहुत लोगों को मतलब समझ में नहीं आती है और बहुत लोगों को इसके बारे में काफ़ी गलत धारणा होती है। तो क्योंकि लोगों को क्या है, जो दिखता है वो बिकता है, वैसे टाइप की आइडियोलॉजी है। लेकिन हम अब futuristic बिजनेसेस की ओर जा रहे हैं, तो वैसे अभी ये ये जो कंपनीज़ के लिए थोड़े से लॉज थोड़े से चेंज भी करने पड़ेंगे। और यूरोप में ये जो ग्लोबल डेटा प्रोडक्शन रेगुलेशन है वो बहुत ही कड़क लॉ है, उसमें बड़ी बड़ी कंपनीज़ को बहुत बड़े बड़े फाइन्स लगे हुए हैं, तो ये भी एक रीज़न है, ठीक है। अभी तीसरा पॉइंट क्या है, तीसरा पॉइंट, अब ये पॉइंट तो वैलिड है इसमें, मतलब क्योंकि प्राइस मैनिपुलेशन तो हुआ है ये कंपनी में। कैसे मतलब ये रेड्डी जी ने शेयर को बेचा, फिर वा, बाद में वापस उन्होंने ख़रीदा एलएलपी पार्टनर के साथ पार्टनरशिप करके, और फिर ऐसे करके उन्होंने बहुत बहुत मतलब एक टाइप का खेल खेला। तो ये इसमें गुड न्यूज़ या पॉजिटिव न्यूज़ जो आई वो बताई, जो नेगेटिव न्यूज़ नहीं थी वो नहीं बताई। तो ये ये काफ़ी सारा कुछ उन्होंने किया। मतलब मैं ये नहीं कहना चाहता हूँ कि कंपनी का काम जो है वो फ्यूचरिस्टिक काम था, लेकिन लालच के वजह से शायद, या ग्रीड हो जो बोलते हैं, उसके वजह से शायद ये प्रॉब्लम हुआ कि ये जो मैनेजमेंट है उन्होंने ऐसे ऐसे डिसीजंस लिए, वो वो अपने फ्यूचर का सोच रहे थे कि कैसे ये जो कंपनी आगे जाके बहुत बड़ी बन सकती है, कैसे इसमें हम मेजॉरिटी शेयर अपना होल्ड करें। तो ये शायद उनके दिमाग में चल रहा होगा। आ, ये ये मेरा अंदाज़ है, मेरा अनुमान है। मैं इसमें अभी ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको ये शेयर ख़रीदना चाहिए, बेचना चाहिए, कुछ भी, मेरे मेरा कोई ऐसा इंटेंशन नहीं है। मेरा सिर्फ काम है कि मैं यहाँ पे आपको थोड़ा सा, मुझे जो पता है, थोड़ा सा, थोड़ा बहुत जो मैंने नॉलेज गेन किया है जो भी सिचुएशन पे, वो मैं आपके साथ शेयर करूँ। मैं गलत हो सकता हूँ इसमें, लेकिन अगर मैं गलत हूँ ये सारी चीज़ों में तो आप मुझे करेक्ट कर सकते हैं। आपको जो नॉलेज है आप भी शेयर कर सकते हैं। तो ऐसी बात है। तो ये ये चीज़ें मुझे आपके साथ शेयर करनी थी कि कैसे आ, ये आ, ये जो स्कैम बताया जा रहा है वो है, वो कुछ हद तक है स्कैम उसमें, आ, लेकिन जितना ये इसका मैग्नीट्यूड जो है ना, मतलब इसका जो लेवल है वो उतना नहीं है जितना कि लोगों को बताया जा रहा है। यानी अगर ये कंपनी को कम बैक करना है तो ये हो सकता है कम बैक, उस, उस स्टेज पे तो है, और उस स्टेज पे जाने के लिए, कम बैक के स्टेज पे जाने के लिए स्टेप्स अभी लेने चालू कर दिए है, क्योंकि इसमें कंपनी में ना एक ही खराबी थी, ख़राब मैनेजमेंट। ठीक है, मैंने आपको एसेट्स का बता दिया कि क्यों इसके एसेट्स ऐसे दिख रहे थे कि ज़्यादा बड़े दिख रहे थे या प्रॉफिट ज़्यादा दिख रहे थे, ये क्यों ऐसे है ये भी मैंने आपको समझाया। अभी मैं आपको और एक चीज़ बताता हूँ कि ये जो कंपनी के जो एसेट्स इन्फ्लेट दिख रहे थे वो उसका रीज़न एक ये भी है, अमोर्टाइजेशन। अमोर्टाइजेशन के वजह से भी है। अभी अमोर्टाइजेशन क्या होता है कि जो लोन कंपनी लेती है, अभी समझो जिससे वो लोन लेती है कोई लेंडर है, अगर लेंडर ने कंपनी का लोन कुछ हद तक माफ़ कर दिया या कुछ उसको डिस्काउंट दे दिया, उसका रेट कम कर दिया, तो ऑब्वियसली वो अमाउंट कम हो जाता है, बराबर। तो कम हो जाता है तो वो फ़ायदा कंपनी के बैलेंस शीट पे दिखेगा, करेक्ट। अब उसमें ये भी बात आ जाती है कि ये सारी इन्फॉर्मेशन, ये डिटेल्स जो है, ये जीडीपीआर के तहत वो इंडिया में शेयर हो सकते हैं कि नहीं, क्योंकि वहाँ के रूल्स रेगुलेशन के हिसाब से अभी ये जो बोल रहे हैं ऐसे रेड्डी, उसके हिसाब से अगर हम सोचने जाए तो हाँ ठीक है, बराबर है, ये ईयू के लॉज बहुत स्ट्रिक्ट है तो उसको हम मान सकते हैं वो पॉइंट। लेकिन उन्होंने जो किया, वो जो प्राइस मैनिपुलेशन किया, उसके लिए तो सज़ा मिलनी चाहिए उनको।
तो मैनेजमेंट ख़राब था, अब मैनेजमेंट चेंज होगा, अच्छा मैनेजमेंट अगर आएगा तो ये कंपनी बहुत आगे जा सकती है, लेकिन कितना आगे जा सकती है ये नहीं बोल सकते, कब जाएगी ये नहीं बोल सकते। दरवाजे खुल चुके हैं, यहाँ पे कोई एस्टैब्लिश्ड इंडिविजुअल की एंट्री होती है, एस्टैब्लिश्ड कंपनी की एंट्री होती है जो इसको टेक ओवर करे, तो ये कंपनी अच्छी ग्रोथ की तरफ जा सकती है, क्योंकि ये कंपनी को एक डायरेक्शन चाहिए, एक ऑनेस्टी चाहिए, एक रिस्पेक्ट चाहिए। अभी इन्फोसिस कैसी कंपनी है, इन्फोसिस एक बहुत ही ट्रस्टवर्दी और रिस्पेक्टेबल कंपनी है, तो इसलिए लोग भरोसा करते हैं IT की वो कंपनी पे। वैसे ही टाटा की टाटा की कंपनीज जो है बहुत ट्रस्टवर्दी और रिलायबल होती है, उसमें आपको ऐसे ये जो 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 भी चीज़ें होती है इसमें कोई वैसा स्कोप नहीं होता है, तो ये ये बहुत बड़ी चीज़ होती है, ट्रस्ट ये चीज़ बहुत बड़ी है। और इन्फोसिस की बात चल रही है तो मैं इन्फोसिस का आपको एग्जांपल दे देता हूँ, क्योंकि मैंने आपको वो कैपिटल एक्सपेंडिचर का बताया था, यानी Brightcom ग्रुप ने कैसे रिसर्च एंड डेवलपमेंट के एक्सपेंसेस को कैपिटल एक्सपेंडिचर में दिखाया, यानी कैप सॉरी कैपिटल कैपिटलाइजेशन में दिखाया, यानी एसेट्स में इंक्लूड किया आर एन डी एक्सपेंडिचर को। तो इन्फोसिस ये कंपनी है ना, ये बहुत आर एन डी करती है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट, उन, उन उनका जो खर्चा होता है टैलेंट अक्वायर करने में बहुत ज़्यादा है, यानी सॉफ्टवेयर इंजीनियर जो उन, उनको का उनके साथ काम करते हैं। तो इन्फोसिस की अगर आप बैलेंस शीट देखोगे ना तो आपको वो एक्सपेंसेस के कॉलम में जाना चाहिए। एक्सपेंसेस के कॉलम में जाओगे ना आप तो आपको इतने बड़े बड़े एक्सपेंसेस दिखेंगे कि आप सोचोगे अगर ये एक्सपेंसेस को ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट कम किया जाए तो इन्फोसिस का प्रॉफिट जो है ना इतना आसमान छुएगा कि वो कंपनी को चार हज़ार पाँच हज़ार रेट होना चाहिए, इतना ऐसा है। तो अभी इन्फोसिस इतनी बड़ी कंपनी होके वो इतने ईमानदारी से अपने जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट के एक्सपेंसेस है और ये जो लोगों को अक्वायर करने के एक्सपेंसेस है, सेलिंग एंड मार्केटिंग, वो सारी ईमानदारी से इन्फोसिस वो ब्रैकेट में डालती है एक्सपेंसेस के। तो आर Brightcom ग्रुप ने भी वैसे ही किया रहता तो शायद you know इतना बड़ा ये मैटर नहीं होता, या फिर वो जो impairment impaired losses impairment losses जो उन्होंने uh, वो उसका तो मैंने आपको जस्टिफिकेशन दे दिया। तो ये ये पॉइंट उठाने को नहीं मिलता SEBI को, ऐसे मैं बोल रहा हूँ। बाकी तो हाँ, futuristic business है और फ्यूचरिक futuristic business को क्या होता है ना, ऐसी ही कंपनीज Brightcom जैसी ही कंपनीज आगे जाके ना रेगुलेशन में चेंजेस के लिए थोड़ा एक माहौल बनाते हैं। लेकिन क्या होता है ना, शुरुआत में जो जाती है वो बलि का बकरा बनती है। तो ये कंपनी वैसे ही एक बलि का बकरा बनने की कगार पे थी। तो ऐसा है। तो सत्यम के साथ भी वैसे सत्यम का जो एपिसोड हुआ उसके बाद आप देखिए कि सारे IT companies कैसे ऊपर गए, ऊपर यानी उसके वजह से काफ़ी सारी चीज़ें बाहर आई, तो लोगों को समझा कि ऑनेस्टी और इंटेग्रिटी कितनी इम्पोर्टेंट है। एंड ऑल्सो अभी जैसे कि मैं बोल रहा हूँ कि मैनेजमेंट लेवल पे अगर कोई अच्छा आदमी यहाँ पे आता है with the help of the government of India, क्योंकि लाखों करोड़ों लोगों का you know बहुत सारा पैसा इस कंपनी में लगा है और इसमें लोगों की investors की कोई गलती नहीं थी, क्योंकि वो तो बेचारे ये न्यूज़ देखे या जो उनको दिख रहा है उसको बिलीव कर रहे थे। और SEBI ने अगर एक्शन जल्दी लिया होता तो शायद लोगों को इतने बड़े-बड़े लॉसेस नहीं होते, लेकिन SEBI भी कहीं ना कहीं डिले हुई है एक्शन लेने में, और ये पहली बार नहीं है एक्शन लेने में डिले हुई है, ये बहुत जल्द बहुत जल्दी ले सकती थी एक्शन, ऐसा मेरा अनुमान है। लेकिन पता नहीं वो कुछ ज़्यादा ही स्टडी कर रही थी या इसके, I don't know what what was going on, but still I would request in future कि ऐसे कुछ हो तो जितने जल्दी से जल्दी मालूम पड़े लोगों को उतना अच्छा, क्योंकि उसी से retail investors को कॉन्फिडेंस आएगा you know ये मार्केट में। नहीं तो फिर ऐसे करेंगे तो मार्केट में वो विश्वास uh, लोगों को uh, कभी आएगा नहीं, यानी उनका विश्वास टूटते जाएगा। तो ऐसे है। तो एनीवेज ये था मेरा छोटा सा video in regard to the you know the negativity that is there around the Brightcom group. उम्मीद करते हैं uh, जो investors है उनके पैसे कैसे ना कैसे रिकवर हो। अभी कुछ अच्छी चीज़ें हो रही है with the help of the government of India, तो लोगों के लिए भी एक अच्छी न्यूज़ आनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे करोड़ों लोगों का मामला है एंड you know ये करोड़ों लोगों को डिसअपॉइंट करके I am sure even the government doesn't want to do that. So anyways, thank you for watching this video. This was this is Swapy Bond saying goodbye to all of you. उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा। लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। Bye bye.